हेलो एवरीबन वेल्कम बेक टो पर्फेक्ट टेक्नेशन यूटूब चानल यह मेरे पास बहुत दूर से किसी डीलर ने एक चार्दर बेजा है तो यह आल्रडी रिपेर्ड है उस डीलर ने इसको रिपेर किया लेकिन उस डीलर से यह नहीं बन पाया तो चलिए पहले इसका अंबॉक्स करके इसके अंदर की कंडिशन क्या है वो देखते हैं देखके जो भी इसमें खरादी है उसको सही करते है इसको डीलर करके निकालना पड़ेगा इधर भी शाल्डर हुआ है और एक मास्वेट अल्रडी निकाला हुआ है एक मास्वेट है उसमें भी सही तरह के से शाल्डर नहीं किया इस पिन भी शाल्डर किया है तो चलिए इसको डी शाल्डर करके हीट शिंग को और वो एक मास्वेट को बाहर निकालता हुआ है कि यह फट गया है देख सकते हैं कि अधा आइए कॉंप्लीट इस section में पूरे components short हैं तो इन short components को बाहर निकालते हैं तो यह देख सकते हैं friends finally मैंने इस section में जितने components short थे उन सभी components को मैंने uninstall करके बाहर निकाल लिया है यह देख सकते हैं आट की लिए और उन तरह से फट चुपार और साब में यह वना मास्वट इतने components मैंने अभी इसके निकाले हैं अभी इसको दो नए MOSFET और ड्राइवर ऐसे regulator जैनर रेजिस्टर सब दालना है दालेंगे तो ये ठीक हो जाए तो ये फाइनली देख सकते हैं friends ये charger रेपेर हो चुका है इस section में जितने components मैं ने इंस्टाल किया था सेभी को नए component इंस्टाल करके दो नए MOSFET दालके और भी बहुत कुछ था सब कुछ सही कर दिया है इसको fan भी connect कर दिया है इदर लाइन और नोडल भी दे दिया है अभी पावर देखे मैं आपको ये चक्कर आउंगा तो इदर दो LED इंडिकेट करेंगे फैन आन होगा आउटपुट पे 53 ओल्ट शो करेगा अभी मैं पावर देता है ये देखे हैं मैंने पावर दे दिया इदर दो LED इंडिकेट कि और आउटपुट पे 53 ओल्ट शो करेगा ये देख सकते हैं 53 ओल्ट शो कर रहा है फैन भी आन हो गया है अब ये कंटिनिस चलेगा और 53 ओल्ट स्टेबल में रहेगा अगर इसमें कुछ दिकत है तो वह 10 सेकेंड में अगर कोई प्राब्लम होता तो ये रड लेट इदर आ जाता है मतलब इसमें आउटपुट नहीं निकलता तो ये इसमें आउटपुट में टिक्ट्रोल की शो कर रहा है फैन भी कंटिनिस चल रहा है तो ये चार्जर परफेक्ट रडी हो चुका है थैंक्स फर वाचिंग वीडियो वीडियो को प्लीज लाइक कीजिए शेर कीजिए अगर में हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिए मिलते हैं अगली वीडियो में